हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ज़बरदस्त hedging strategy बताने जा रहा हूं, जिसके बेसिस पे आप इजीली प्रॉफिट बना सकते हैं। वो hedging strategy क्या है वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखाना चाहूँगा। लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक hedging strategy बताया था और ये hedging strategy क्या है, अगर मार्केट आपका इस पार्टिकुलर रेंज से बाहर जाता है, चाहे वो इस पार्टिकुलर रेंज से ऊपर जाए या फिर इस पार्टिकुलर रेंज से नीचे जाए, तो यहाँ पे आपको क्या होगा, यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलेगा, चाहे नीचे जाए या ऊपर जाए, यहाँ पे आपको दोनों तरफ क्या होगा, प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन अगर मार्केट आपका इसी पार्टिकुलर रेंज में रह जाता है तो फिर यहाँ पे आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। और इस STRATEGY के ऊपर अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है और इसके ऊपर डिटेल से बात किया, आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और ये STRATEGY का इस्तेमाल कब करना था, अगर आपका मार्केट वॉलेटाइल हो तो इस STRATEGY का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि एक्सपायरी मार्केट इस रेंज के बाहर देगा या फिर इस रेंज के बाहर देगा, ऊपर या नीचे कहीं पे भी जाए आपको प्रॉफिट मिलेगा, यानी वोलेटाइल मार्केट है तो आपको ये वाला STRATEGY इस्तेमाल करना। और अगर इंट्राडे लेवल के बेसिस पे भी यहाँ पे अगर आपको डेढ़ सौ पॉइंट से ज़्यादा का अपसाइड या डाउनसाइड कोई भी मूव देखने को मिले तो ये STRATEGY आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के देगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि मार्केट वोलेटाइल नहीं है, आपको लगता है कि मार्केट इसी पार्टिकुलर रेंज में एक्सपायरी देगा और मार्केट आपका 100 पॉइंट से कम का डेली अपसाइड और डाउनसाइड मूव दिखाएगा, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, ये STRATEGY हमारा यहाँ पे फेल होता हुआ दिखेगा। इस STRATEGY के बेसिस पे अगर आप ट्रेड लोगे तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको एक अलग STRATEGY इस्तेमाल करना पड़ेगा, वो STRATEGY इस्तेमाल करना पड़ेगा जहाँ पे आपको इस पार्टिकुलर रेंज में प्रॉफिट होता हुआ दिखे। तो आज मैं आपको वही STRATEGY बताने जा रहा हूँ जिसमें आपको इस पार्टिकुलर रेंज में अगर मार्केट रहता है तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन अगर मार्केट यहाँ से ऊपर निकलता है या फिर नीचे निकलता है तो फिर यहाँ पे आपको अच्छा खासा लॉस उठाना पड़ेगा। तो थोड़ा सा मैं आपको उसका ओवरव्यू दे देता हूँ, फिर हम उसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे। देख सकते हैं ये उसका जस्ट अपोजिट वाला STRATEGY है, आप इसको भी देखिए, यहाँ पे आपको इस पार्टिकुलर रेंज में लॉस हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको इस पार्टिकुलर रेंज में प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन इसका इस्तेमाल कब करना है उसके ऊपर हम आगे डिटेल से बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको लॉस अनलिमिटेड देखने को मिल रहा है, अच्छा खासा लॉस हो सकता है। तो इसके साथ साथ यहाँ पे हम एडजस्टमेंट पे भी काम करेंगे। ये वाला STRATEGY आपने बहुत पहले भी देखा होगा hedging strategy, लेकिन जो चीज़ जनरली लोग मिस कर देते हैं इसका इंप्लीमेंटेशन कब और कहाँ पे करना वो बहुत ज़रूरी है। ये hedging strategy होने के बावजूद भी आपको नुकसान दे सकता है अगर आप इसको सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो। और यहाँ पे आपको अच्छा खासा नुकसान हो सकता है अगर आप जरा सा भी गलत हुए तो। तो यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट भी करना होगा, अगर हम थोड़ा सा भी गलत हुए तो हमें एडजस्टमेंट क्या करना है उस पर भी फोकस करना होगा। दो चीज़ है, इंप्लीमेंटेशन और एडजस्टमेंट, जो कि आपको प्रॉफिट बना के देगा यानी तो लॉस को कम करके देगा। हम इस वीडियो में इसी चीज़ के ऊपर फोकस करेंगे। तो चलिए इस STRATEGY के ऊपर डिटेल से बात करते हैं।
तो यहाँ पे हम इस वीडियो में जो आज hedging strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं उसका नाम है short strangle. यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हैं। और इससे पहले जो हम hedging strategy के ऊपर बात किए थे उसका नाम था लॉन्ग स्ट्रैंगल, इसके जस्ट अपोजिट वाला hedging strategy के ऊपर बात किए थे। तो इस hedging strategy के ऊपर हम आएंगे और इसको कहाँ पे इंप्लीमेंट करना है और कैसे इंप्लीमेंट करना है ये मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। उससे पहले इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट है, उस पॉइंट के ऊपर यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला, आपको ब्रेक इवन पॉइंट यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करना है, इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो भी बनाया और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इसको भी आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप कॉल साइड की तरफ ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड करते हैं तो कॉल का particular strike price plus premium paid, premium आप जो भी पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप प्रीमियम जो पे कर रहे हैं वो कॉल साइड की तरफ भी एक प्रीमियम होगा और पुट साइड की तरफ भी प्रीमियम होगा। तो यहाँ पे ब्रेक इवन पॉइंट निकालने के लिए आपको कॉल का strike price plus premium, premium जो भी होगा कॉल और पुट दोनों का ऐड करना पड़ेगा। और पुट साइड की तरफ कर रहे हैं तो put strike price minus premium paid, और यहाँ पे जो भी माइनस करेंगे प्रीमियम होगा, कॉल और पुट दोनों का ऐड करके यहाँ पे आपको माइनस करना पड़ेगा। दूसरा, ये जो आपका पे ऑफ चार्ट दिख रहा है ये देख सकते हैं, इसी तरह का पे ऑफ चार्ट यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे इस STRATEGY का इस्तेमाल कब करना, अगर मार्केट का वॉलेटिलिटी आपका इंक्रीज होता है तो क्या होगा, ये जो hedging strategy है ये आपको नुकसान पहुंचाएगा, ये आपको हर्ट कर सकता है। लेकिन अगर वॉलेटिलिटी डिक्रीज होगा तो ये जो हेजिंग पोजीशन है आपको ऑटोमेटिक प्रॉफिट बना के देगा, यानी ये पोजीशंस को हेल्प करेगा लो वॉलेटिलिटी और हाई वॉलेटिलिटी पोजीशंस को हर्ट करेगा। उसके बाद टाइम डिके इसका सबसे बड़ा फ्रेंड है। अगर टाइम डिके होता है फास्ट और मार्केट एक रेंज के बीच में ट्रेड करता है पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, तो यहाँ पे आपको ये पोजीशंस हेल्प करें, यानी ये पोजीशंस आपको प्रॉफिट में दिखेगा, यानी यहाँ पे आपको पॉजिटिव एमटीएम में ये आपको दिख जाएगा। अब यहाँ पे हम रिस्क और रिवॉर्ड की बात करें तो यहाँ पे रिस्क काफ़ी अनलिमिटेड है, क्योंकि यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, कॉल और पुट दोनों को सेल करेंगे और रिवॉर्ड यहाँ पे आपको काफ़ी लिमिटेड दिखेगा और मैक्सिमम लॉस भी यहाँ पे आपको अनलिमिटेड दिखेगा। तो चलिए इस hedging strategy को समझते हैं, इसका कहाँ पे और कैसे इंप्लीमेंट करना है। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं ये आपका बैंक निफ्टी का आवरली चार्ट है। इसका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, लेकिन अगर आप आवरली टाइम फ्रेम में करेंगे इसका एक्यूरेसी ज़्यादा मिलेगा। इसको आप चाहे तो 5 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 1 आवर के टाइम फ्रेम में करेंगे तो इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेड भी ले सकते हैं, थोड़ा मुश्किल है लेकिन आप ले सकते हैं। और यहाँ पे आपको एक्यूरेसी लेवल भी हाई देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप इसको कम टाइम फ्रेम में करेंगे तो थोड़ा एक्यूरेसी पे सवाल उठ सकता है। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हम एक इंडिकेटर इस्तेमाल करें जिसका नाम है बॉलिंजर बैंड, और आप यहाँ पे स्टडीज में जाके कर सकते हैं। अगर आपका Demat account Zerodha, Upstox या एंजल में, तो उन सब में ये इजीली अवेलेबल है। अगर आपका Demat account किसी और ब्रोकर में तो वहाँ पे ये आसानी से अवेलेबल हो जाता है। अगर ये अवेलेबल नहीं है आपके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में तो आपको क्या करना पता ही है, इन तीनों ब्रोकर में स्विच कर सकते हैं, Demat account इन तीनों में ओपन कर सकते हैं। Zerodha, Upstox, Angel link description में मिलेगा। तो चलिए देखते हैं इसमें STRATEGY क्या है। तो यहाँ पे आपको तीन लाइन दिख रहा होगा, इसको हम लोग बोलते हैं लोअर बैंड। ये जो बीच वाला है ये आपका हो जाता है मिड बैंड और ये हो जाता है आपका अपर बैंड। ठीक है, यहाँ पे तीन बैंड दिख रहा है। तो यहाँ पे जो हम short strangle hedging strategy का इस्तेमाल कब करेंगे, जब आपको प्राइस इसके आसपास दिखे। अभी जस्ट प्राइस आपको इसके आसपास दिख रहा था और जैसे यहाँ से नीचे आया तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें डाउन साइड की तरफ देखने को मिला। तो जब प्राइस आपका मिड लाइन के आसपास दिखेगा तब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस HEDGING STRATEGY के बेसिस पे यहाँ पे हमें एंट्री लेना है। ठीक है, तो एंट्री हमें कब लेना है, क्लियर समझ में आ गया? जब मार्केट आपका इसके आसपास रहे तब यहाँ पे हमें एंट्री लेना है। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे हमें मार्केट कंडीशन क्या देखना है, इसको हमें तभी इंप्लीमेंट करना है जब मार्केट आपका लेस वॉलेटाइल हो, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको पीपीटी बताया था। अगर मार्केट आपका वॉलेटाइल रहेगा तो ये क्या देगा, ये HEDGING STRATEGY हमें हर्ट करेगा, ये HEDGING STRATEGY हमें नुकसान दे सकता है। तो सबसे पहला कंडीशन है कि आपको पता करना है कि मार्केट वॉलेटाइल है या नहीं है। अगर मार्केट आपका लेस वॉलेटाइल है, that means to अगर मार्केट आपका एक पार्टिकुलर रेंज पकड़ लिया है और उसी रेंज के बीच में मूव कर रहा है, तो फिर ये STRATEGY उस टाइम के लिए परफेक्ट है, ये STRATEGY आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है। लेकिन अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी आया तो यहाँ पे हमें ज़बरदस्त नुकसान उठाना पड़ सकता है, इसलिए हम इसके एडजस्टमेंट के ऊपर भी बात करेंगे और उसको भी यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हम इसके मिडिल पॉइंट पे ही क्यों बाई करें, इसके मिडिल पॉइंट पे हम इसलिए बाई करें क्योंकि ये जो अपर लाइन है ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता और ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करता। अगर ये मिडिल पॉइंट पे बाई करेंगे तो यहाँ पे ऊपर जाने में लगभग टाइम लगेगा और यहाँ पे लगभग आपको 200 से 300 पॉइंट का मार्जिन मिल जाता, चाहे ऊपर हो या नीचे, हमें कुछ मार्जिन मिल जाता। अगर ये 200 पॉइंट तक जाने में एक से दो दिन लगा देता है तो ये जो मेरा HEDGING STRATEGY है ये ऑटोमेटिक मेरा प्रॉफिट में आ जाएगा, तो यहाँ पे हमें बेनिफिट मिलता है। इसलिए हम इस मिडिल पॉइंट पे ही इसको एग्जीक्यूट करते हैं। अगर हम यहाँ पे एग्जीक्यूट किए और यहाँ पे अगर हम ब्रेकआउट देखने को मिल गया किसी भी तरफ तो हमें अच्छा खासा नुकसान हो सकता है। अगर हम यहाँ पे बाई किए और डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिल गया तो फिर यहाँ पे भी हमें अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए इसका इंप्लीमेंटेशन कहाँ पे करना, किस मार्केट कंडीशन में करना और कब यहाँ पे एंट्री लेना, वो क्लियर आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले हम इसके ऑप्शन चेन पे आते हैं और इस STRATEGY को अच्छे तरीके से और डिटेल में समझते हैं कि इस STRATEGY में हम करते क्या हैं। तो यहाँ पे अब हम बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे आगे देख सकते हैं, ये आपका बैंक निफ्टी का ऑप्शन चेन है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना है। सपोर्ट लेवल की बात करें, देख सकते हैं ये आपका 35,000 लेवल सपोर्ट के रूप में काम करेगा, जहाँ पे 20 लाख से ज़्यादा वो आया है पुट साइड की तरफ। अप साइड में अगर हम देखें तो 36,000 ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा, जहां पे लगभग आपका 35 लाख से ऊपर आपका ओ आया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सपोर्ट लेवल के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करेंगे, ठीक है। यानी 35,000 के पुट ऑप्शंस को सेल करेंगे और एट द सेम टाइम यहाँ पे हम 36,000 के कॉल ऑप्शंस को भी सेल करेंगे। यानी यहाँ पे हम दो पोजीशंस लेंगे, 36,000 के कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे और एट द सेम टाइम 35,000 के पुट ऑप्शंस को सेल करके ये हम क्या बनाएंगे, अपना hedging strategy फॉर्म करेंगे जिसका नाम होगा short strangle. अब यहाँ पे हमारा क्या होता है, ब्रेक इवन पॉइंट हम कैसे फाइंड करेंगे, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। पुट साइड की तरफ हम कैसे फाइंड करेंगे। पुट साइड की तरफ अगर हमें ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड करना होगा तो put strike price minus premium paid यानी 144 और इधर अगर हम बात करें तो 100 यानी लगभग आपका 244 अगर हम इसमें से माइनस कर देते हैं तो यहाँ पे हमारा जो ब्रेक इवन पॉइंट बनेगा 34,750 के आसपास यहाँ पे हमारा ब्रेक इवन पॉइंट बनेगा, 5-10 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। वहीं अगर हम ऊपर साइड की तरफ आते हैं 36,000 ये हमारा अप साइड में यानी कॉल साइड की तरफ स्ट्राइक प्राइस है और कॉल साइड की तरफ अगर हमें ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड करना है तो 36,000 प्लस 244 यानी यहाँ पे हमें 36,244 मेरा ब्रेक इवन पॉइंट बन जाएगा। अब ब्रेक इवन पॉइंट का क्या मतलब है, अगर मार्केट 36,244 के ऊपर जाता है तो फिर मुझे यहाँ पे नुकसान होगा और वहीं अगर मार्केट आपका 34,750 के नीचे जाता है तो फिर यहाँ पे मुझे नुकसान होगा। अगर मार्केट 34,750 से लेके 36,244 के बीच में रहता है तो यहाँ पे मुझे क्या होगा, यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा और यही हमारा क्या है, यही हमारा hedging strategy है। तो चलिए अब हम इसको पे ऑफ चार्ट पे भी चल के और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने 35,000 के पुट ऑप्शंस को सेल किया सेकेंड जून वाले एक्सपायरी में। देख सकते हैं यहाँ पे माइनस वन है, that means to हमने इसको सेल किया है और इसका प्रीमियम है 156 के करीब। और एट द सेम टाइम यहाँ पे हमने 36,000 के कॉल ऑप्शंस को भी सेल किया, सेम एक्सपायरी सेकेंड जून वाला, यहाँ पे माइनस वन है मतलब यहाँ पे हमने सेल किया और इसका प्रीमियम कितना है, 93 प्रीमियम है इसका। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने क्या बोला था कि यहाँ पे हमें प्रॉफिट लिमिटेड दिखा है, यानी मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ पे मुझे 6,248 के करीब मिलता हुआ दिखेगा, यानी जो भी कैपिटल हमने लगाया उसका 4% करीब यहाँ पे मुझे रिटर्न मिलेगा, जो कि सफिशियंट रिटर्न माना जाता है। उसके बाद प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी देख सकते हैं 62% इसके प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी है। उसके बाद ब्रेक इवन पॉइंट देख सकते हैं, नीचे में है आपका 34,750, जो कि मैंने आपको बताया था। अगर मार्केट इस रेंज के नीचे गया तो यहाँ पे मुझे क्या होगा, यहाँ पे मुझे लॉस हो सकता है। अगर ऊपर मार्केट आपका 36,250 के ऊपर आया तो फिर मुझे यहाँ पे लॉस होगा। अगर मार्केट इस रेंज के बीच में रहा 34,750 से लेके 36,249, इस रेंज के बीच में अगर मार्केट रहा तो यहाँ पे मुझे क्या होगा, यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, मैं यहाँ पे प्रॉफिट में रहूँगा। एक्सपायरी डे लेवल के बेसिस पे अगर हम बात करें तो अगर एक्सपायरी इसके बीच में कहीं पे भी होता या इस लेवल के आसपास भी होता तो हम यहाँ पे प्रॉफिट में रहेंगे। और यहाँ पे आप मार्जिन देख सकते हैं, लगभग आपका 1.5 लाख के करीब मार्जिन लगेगा और यहाँ पे आप 6000 तक का प्रॉफिट यहाँ से निकाल सकते हैं। तो यही हमारा hedging strategy, इसका नाम है short strangle. अब इस hedging strategy के बेसिस पे देख सकते हैं ये हमारा पे ऑफ चार्ट बना है।
अब ये इसका इस्तेमाल कब करना है एक बार और आपको समझना है कि अगर आपको लगता है कि मार्केट आपका 34,750 से नीचे नहीं जाएगा और ऊपर में 36,250 से ऊपर नहीं जाएगा, तब आप इस hedging strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी अगर आपको लगता है कि मार्केट इस पार्टिकुलर रेंज के बीच में ही रहेगा और इस पार्टिकुलर रेंज के बीच में ही एक्सपायरी देगा, तो फिर आप इस STRATEGY का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको डेफिनेटली प्रॉफिट बना के देगा। और मोस्टली जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं जो आपको ऑप्शंस राइटिंग करते हैं, जनरल इसी तरह का राइटिंग करते हैं और वो मार्केट सिचुएशन को देख के इसके बेसिस पे ट्रेड करते हैं। तो यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे हमें लेस वॉलेटाइल मार्केट चाहिए, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। लेस वॉलेटाइल मार्केट हुआ और इस पार्टिकुलर रेंज में एक्सपायरी दिया तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। तो इस hedging strategy का कहाँ पे इस्तेमाल करना, कैसा पे ऑफ चार्ट बनेगा, वो सब कुछ यहाँ पे आपको क्लियर हो गया। लेकिन अगर इस रेंज के बाहर निकला, चाहे ऊपर या नीचे कहीं पे भी जाए, तो आपको अच्छा खासा लॉस उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे गलत हुए और रेंज के बाहर निकला मार्केट, तो हम यहाँ पे एडजस्टमेंट क्या करेंगे, चलिए उसके ऊपर यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से कहाँ पे आ गए, बैंक निफ्टी के आवली चार्ट पे। अभी देखिए, अभी यहाँ पे हमारा परफेक्ट सिचुएशन बना जहाँ पे हमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत कैसे है और कैसे करेंगे वो आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। जैसे मार्केट आपका इस रेंज के करीब ट्रेड कर रहा था, ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने SHORT STRANGLE वाला HEDGING STRATEGY इस्तेमाल कर दिया। लेकिन अभी इस्तेमाल करना नहीं था क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है। लेकिन अगर हमें यहाँ पे किया है तो हमसे गलती हुई है, उस गलती को हम कैसे सुधारेंगे एडजस्टमेंट के जरिए, वो यहाँ पे आपको सीखना। सपोज that यहाँ पे आपने एंट्री ले लिया, अगर हम यहाँ पे एंट्री लेते हैं तो क्या करते हैं, 35,000 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करते हैं और ऊपर में 36,000 के कॉल ऑप्शंस को सेल करते हैं, ठीक है, यहाँ पे था। अब उसके बाद क्या हुआ, मार्केट यहाँ से नीचे साइड की तरफ गिरा, तो ये वाला जो हमने सेल किया 36,000 का कॉल ऑप्शंस, यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है। अब हमें टेंशन कहाँ पे है, 35,000 के करीब मार्केट आ सकता है और यहाँ से नीचे साइड की तरफ गिर सकता है। लेकिन जो हमने पे ऑफ चार्ट बनाया था उसमें क्या था, हमें मार्जिन कहाँ तक मिल रहा था, 34,750 तक यहाँ पे हमें मार्जिन मिल रहा था। तो यहाँ पे अभी हमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पे हम बॉलिंजर बैंड का इस्तेमाल करें तो यहाँ पे हमें घबराना कब है, जब ही आपको सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके नीचे आएगा और इसके नीचे अगर ये क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पे क्या करना, हमें एडजस्टमेंट अपना करना शुरू कर देना, हमें यहाँ पे इसके लिए एक्टिव हो जाना। जैसे ही सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम 35,000 के पुट ऑप्शंस को सेल किया था, तो यहाँ पे हम इससे नीचे इसको हम क्लियर कर देते हैं, इससे नीचे 35,100 या फिर 35,200, जो भी पुट ऑप्शंस आपको सही लगता है इन दोनों में से कोई एक पुट ऑप्शंस आप यहाँ पे बाई कर लेंगे। ये मेरा प्रॉफिट थोड़ा सा डिक्रीज कर देगा। प्रॉफिट मेरा साढ़े छः हज़ार का हो रहा था, यहाँ पे एक हज़ार का प्रॉफिट मेरा कम हो जाएगा। लेकिन क्या होगा, जो मेरा पोजीशंस है वो काफ़ी हद तक सिक्योर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट वोलेटाइल है और हमने गलत पोजीशंस लिया, इसलिए अभी ये ब्रेक नहीं किया। जैसे इसको ब्रेक करके इसके नीचे क्लोजिंग हो जाएगा, यहाँ पे हम क्लोजिंग बेसिस बात करें, अगर इसके बेसिस पे क्लोजिंग दे दिया, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पैंतीस एक सौ या दो सौ जो भी आपको सही लगता है, सपोर्टेड पैंतीस एक सौ का ही पुट ऑप्शंस यहाँ पे हम बाई करके छोड़ देंगे सेफ्टी के लिए। पहला काम ये करेंगे। दूसरा काम, मेरा ब्रेक इवन पॉइंट क्या है वो आपको देखना, thirty four thousand seven fifty. तो उसके बाद अगला सपोर्ट लेवल कौन सा है, पैंतीस हज़ार, जिसका हमने स्ट्राइक प्राइस सेल किया पुट वाला। तो यहाँ पे अगर आपका थर्टी फाइव थाउजेंड का पुट ऑप्शंस जिसको हमने सेल किया, इस लेवल को अगर ब्रेक करके नीचे आया, that means to जहाँ तक हम उम्मीद कर रहे थे उससे नीचे आ गया। तो जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करके नीचे गया तो यहाँ पे क्या करेंगे, थर्टी फाइव थाउजेंड का जो पुट ऑप्शंस हमने सेल किया था उसको लॉस में, जितना भी लॉस हो हम उसको नहीं देखना, इसको हम एग्जिट करेंगे एट द सेम टाइम. और इसको एग्जिट करने के साथ साथ यहाँ पे अगर हम पैंतीस एक सौ के कॉल ऑप्शंस को हमने बाई किया है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पैंतीस दो सौ के पुट ऑप्शंस को, यहाँ पे पुट ऑप्शंस की बात हो रही है, तो यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस को वापस से बाई कर लेंगे। तो यानी यहाँ पे हमने पहले पैंतीस और एक सौ के पुट ऑप्शंस को बाई किया था, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, एक और पुट ऑप्शंस को बाई करेंगे, पैंतीस दो सौ के पुट ऑप्शंस को बाई करेंगे। यानी अब हमारा सेल वाला पोजीशंस खत्म हो गया और पैंतीस एक सौ और पैंतीस दो सौ ये दो पुट ऑप्शंस हमारे पास बाई बच गया और ऊपर में छत्तीस हज़ार का कॉल ऑप्शंस हमारे पास सेल वाला बच गया। अब क्या होगा, अगर मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग देता है तो वो एक हिंट दिया कि मार्केट नीचे जाएगा। उसके अलावा एक और तगड़ा सपोर्ट लेवल पैंतीस है, इसको भी ब्रेक करके नीचे आया, मतलब मार्केट यहाँ से और नीचे साइड की तरफ गिर सकता है, यहाँ से 200, 300, 400 पॉइंट तक का और गिरावट दिख सकता है। तो जो भी लॉस मुझे यहाँ पे हुआ है वो दोनों लॉस थोड़ा बहुत ये कवर करके दे देगा। अल्टीमेटली यहाँ पे हम ज़्यादा लॉस में नहीं रहेंगे या फिर हम थोड़ा बहुत प्रॉफिट में भी आ सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट करना। सेम तरीके से अगर मार्केट ऊपर निकलता है और इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हम एक और कॉल ऑप्शंस बाई करेंगे। और उसके बाद अगर ये छत्तीस हज़ार के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम कॉल जो भी सेल किया उसको हटा के वापस से हम एक और कॉल ऑप्शंस बाई कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम एडजस्टमेंट कर सकते हैं और इसी तरीके से आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट करके जो short strangle है जहाँ पे रिस्क अनलिमिटेड है, रिस्क को हम यहाँ पे कम कर देंगे। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या नहीं तो आप हमें कॉल करके भी पूछ सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए ताकि हम इस तरह के और भी वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।